नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 India और मैं हूं आपके साथ गायत्री शर्मा। शुरुआत इस वक्त की अहम खबर के साथ। LAC पर तनाव के बीच चीन अब भारत से खौफ खाने लगा है। LAC पर भारतीय जवानों की मुस्तैदी और उनकी तादाद दोगुनी होने से चीन के छूटने लगे हैं पसीने। चीन अब भारत पर कई तरह के आरोप लगा रहा है, लेकिन सच यह है कि चीन भारत को उकसाने की हर कोशिश कर रहा है, लेकिन भारतीय जवान चीन की हर चाल पर नजर बनाए हुए हैं। पूर्वी लद्दाख में टैंक रेजिमेंट पूरी तरीके से मुस्तैद है, जबकि आसमान से राफाल रख रहा है निगरानी। वहीं ठंड से जवानों को बचाने के लिए भी पूरे इंतजाम किए गए हैं और इन इंतजामों की अलग-अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। चीन से तनातनी के बीच उत्तर अरब सागर में भारत और जापान की नौसेनाओं ने सैनिक अभ्यास किया। दोनों देशों के बीच यह सैनिक अभ्यास तीन दिनों तक चलने वाला है, जो शनिवार को शुरू हुआ था और इस सैनिक अभ्यास में जीमैक्स 2020 नाम दिया गया, यानी जीमैक्स 2020 नाम दिया गया। इस सैनिक अभ्यास के दौरान हथियार चलाने के साथ साथ एक दूसरे जहाजों पर हेलीकॉप्टर को उतारा जाएगा। हवाई हमले का सैनिक अभ्यास भी किया जाएगा और इससे कुछ दिन पहले ही भारत ने हिंद महासागर में ऑस्ट्रेलिया के साथ एक सैनिक अभ्यास किया था। तो भारत जापान ने यह सैनिक अभ्यास किया और उस अभ्यास के दौरान की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन भारत की इस ताकत से थर थर कांप उठा है चीन। हर तरीके से भारत पूरी तरीके से तैयार है और इस सब के बीच ये एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीर जब भारत और जापान ने सैनिक अभ्यास किया और किस तरीके से पूरा अभ्यास हुआ उसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। इस सैनिक अभ्यास को नाम दिया गया जीमैक्स 2020। इस सैनिक अभ्यास के दौरान हथियार चलाने के साथ-साथ एक दूसरे के जहाजों पर हेलीकॉप्टर को उतारा जाएगा। तो LAC पर चीन से विवाद के बीच भारतीय सेना ने भी अपने जवानों और हथियारों की तादाद को बढ़ा दिया है। पूर्वी लद्दाख में सेना की टैंक रेजिमेंट पूरी तरीके से मुस्तैद दिखाई पड़ी और इस दौरान टैंक रेजिमेंट के जवान अभ्यास करते हुए भी नजर आए। सेना के जवानों का हौसला इस दौरान देखने लायक था। सभी जवान पूरी तरीके से जोश से भरे हुए थे। वहीं अधिकारियों ने भी पहुंचकर जवानों के जोश को और बढ़ा दिया। सर्दी के मौसम में जवानों को कोई परेशानी ना हो, इसका भी पूरा इंतजाम किया गया है। जवानों ने यह भी बताया कि सर्दी के मौसम में तापमान माइनस में चला जाता है और उस दौरान टैंक चलाने के लिए खास तरह के ईंधन की जरूरत पड़ती है, जिसका इंतजाम भी किया जा चुका है। सेना के अधिकारियों ने बताया कि हालात कितने भी मुश्किल क्यों ना हो, जवान पूरी तरीके से तैयार हैं। तो ये तैयारी, तैयारी को दिखाती हुई ये एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख रहे हैं News18 India पर, किस तरीके से जो रेजिमेंट है वो पूरी तरीके से तैयार है, टैंक रेजिमेंट पूरी तरीके से तैयार है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि एक खास तरह की ईंधन की जरूरत पड़ती है जब, अ, जो टेम्परेचर है, जो तापमान है माइनस में चला जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उस ईंधन का भी कर लिया गया इंतजाम। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें News18 पर आप देख रहे हैं। टैंक रेजिमेंट LAC पर तैनात, यानी कोई भी हरकत दुश्मन देश की, उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर वो मुमकिन कोशिश जो बेहद जरूरी है इस वक्त।
मौसम का इंजन के ऊपर बहुत असर पड़ता है। फ्यूल और क्लाइमेट को देखा जाए तो इंजन की जो पुलिंग पावर है उसके ऊपर काफ़ी असर पड़ता है। यहाँ का टेम्परेचर माइनस, ऑक्सीजन की कमी और फ्यूल की फ्रीजिंग होने के कारण फ्यूल की जो बर्निंग पॉइंट है उस पर काफ़ी असर पड़ता है, जिससे फ्यूल क्या है काफ़ी बंद होने में टाइम लेता है। इसलिए यहाँ पर तीन तरह का फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हमारे पास हर समय रिक्वायर्ड के मुताबिक स्टोरेज किया रहता है। साथ ही ये इक्विपमेंट अत्यधिक सर्दी और हर तरह के मौसम के अंदर ऑपरेशन करने में सक्षम है। जय हिंद।
मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री सेना का एक आधुनिक अंग है, जिसके पास हर मौसम और हर ट्रेन में काम करने का अनुभव है। हाई मोबिलिटी अम्यूनिशन और मिसाइल स्टोरेज होने के कारण यह लंबे समय तक इंडिपेंडेंट लड़ाई लड़ने की काबिलियत रखता है। मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री का गनर एक बहुत ही ट्रेन सोल्जर होता है, जो अलग-अलग तरह के आर्मामेंट को फायर करके की क्षमता रखता है। जय हिंद।
टैंक्स, इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल्स और हैवी गन्स का मेंटेनेंस ऐसी कठिन टेरेन में बड़ी चुनौती बन जाता है। क्रू और इक्विपमेंट रेडीनेस को इंश्योर करने के लिए आज हमारे सभी लॉजिस्टिक अरेंजमेंट्स अपनी-अपनी जगह पर हैं। ये क्रू और इक्विपमेंट रेडीनेस को हम कैसे अचीव करेंगे? हमारा हाई मोराल और जोश, हमारी सख्त ट्रेनिंग और स्पेशल विंटर क्लोथिंग क्रू को रेडी टू फंक्शन हालत में रखने में मदद करेंगी। विंटर ग्रेड्स के फ्यूल्स, ऑयल्स और lubricants, tanks, infantry combat vehicles और हैवी गन्स के मेजर असेंबलीज और स्पेयर्स की अवेलेबिलिटी और हमारे फॉरवर्ड रिपेयर टीम्स जो कि इन सिटू लोकेशंस में हर जगह पर मौजूद रहेंगे, ये सब इंश्योर करने की हमारी इक्विपमेंट हर तरह से और हर समय मेंटेन रहे, ये हमारी कोशिश है।
तो ये दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, समंदर से लेकर आसमान तक और जमीन पर हर तरफ, हर तरफ पूरी तैयारी भारत की, हर तरफ पैनी निगाह बनी हुई है भारतीय जाबाज जवानों की। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे कि समंदर में किस तरीके से अभ्यास किया गया, जापान के साथ अभ्यास किया गया। आपको बता दें ऑस्ट्रेलिया के साथ भी सैनिक अभ्यास भारत कर चुका है और इससे दिल की धड़कनें बढ़ गई है चीन की सबके बीच। LAC की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर टैंक रेजिमेंट को किया गया तैनात और सबसे खास बात यह है कि यह बेहद शक्तिशाली टैंक है। हालाँकि जब अब जिस तरीके से सर्दियाँ शुरू होंगी और ऐसे में जो यहाँ का तापमान है वो माइनस तक पहुँच जाता है और ऐसे में ईंधन की ज़रूरत पड़ती है, खास ईंधन की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसके भी तमाम इंतज़ाम कर लिए गए हैं। तो ये भारत की तैयारी हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से भारत पूरी तरीके से तैयार है। इसमें और डिटेल में जानने के लिए हम सीधे रुख कर लेते हैं ले हमारे सहयोगी अनुराग ढांडा हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनुराग, जरा बताइए कि दो तस्वीरें तो हम देख रहे हैं किस तरीके से समुद्र से लेकर ज़मीन तक और आसमान तक भारत ने पूरी तैयारी कर ली है, लेकिन इस सब के बीच चीन की हालत क्या है इस तैयारी पर?
देखिए, बिल्कुल तीनों मोर्चों पर अगर आप देखें, नौसैनिक अभ्यास भी भारत कर रहा है। यहाँ पर लगातार जो रफेल और दूसरे लड़ाकू विमान है भारत के, वो उड़ान भरते रहते हैं। और तीसरा जो जिसकी आज जिसकी हमने रिपोर्ट भी देखी अभी कि मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री ने एक कमाल किया है। आ, मतलब बिल्कुल ये कह सकते हैं कि ये कमाल है। पेंगोंग लेक के उस इलाके में जो इतने हाई एल्टीट्यूड पर है, वहाँ पर टैंक रेजिमेंट को पूरे तरीके से तैनात कर देना, उसको पूरे तरीके से मोबिलाइज हालत में रखना, एक्टिवेट कंडीशन में रखना, ये अपने आप में एक कमाल है जो मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री भारतीय सेना की ही कर सकती है। और इसीलिए शायद दुनिया की सबसे श्रेष्ठ रेजिमेंट्स में से एक मानी जाती है मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री भारत में। और ये ये जो कमाल किया है पेंगोंग पर, जो पूरी टैंक रेजिमेंट को तैनात किया है, यही China के खौफ का असली सबब है, क्योंकि उसके सैनिकों को इन हाइट्स पर टिकने में ही दिक्कत हो रही है। आप छोड़ दीजिए उस बात को कि वो किस तरह से अपनी मशीनों को सही तरीके से काम करवा पाएंगे या किस तरीके से अपने टैंक को वहां पर तैनात कर पाएंगे या चला पाएंगे, क्योंकि इन टैंक्स को, ये मैकेनिकल टैंक्स नहीं है, चलाना इनको ह्यूमन बीइंग को ही है। वो, क्या वो एक्लेमेटाइज्ड हैं, क्या वो ट्रेंड हैं उस चीज़ के लिए, क्या वो आपका इक्विपमेंट पूरी तरह से वर्किंग कंडीशन में है, ये बेहद महत्वपूर्ण बातें हैं। और जो अधिकारी अभी बता रहे थे, सेना के अधिकारी, कि किस तरीके से पूरी मुस्तैदी से न सिर्फ हमारे जवान तैनात हैं, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री पूरी तरह से सब इक्विपमेंट्स के साथ तैनात है, टैंक रेजिमेंट तैनात है, फ्यूल का इंतजाम कर लिया गया है, जो कि खास फ्यूल चाहिए होता है, क्योंकि इस वक्त अगर मैं, मैं बात करूं तो सोलह सत्रह हज़ार फीट से ऊपर की जितनी भी हाइट्स हैं, वहां लेह के आसपास की सारी पहाड़ियों पर बर्फबारी हो रही है और माइनस में टेम्परेचर वहां पर चला गया है।
जी।
तो जो माइनस में टेम्परेचर होता है उस वक्त ये फ्यूल जम जाता है, जो सामान्य गाड़ियों में हम फ्यूल का इस्तेमाल करते हैं, तो एक विशेष तरह के फ्यूल का ज़रूरत होती है, न सिर्फ माइनस टेम्परेचर की वजह से बल्कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से। तो ये सारी तैयारियां मुकम्मल है भारतीय सेना की तरफ से, और शायद इसी वजह से चीन परेशान है इस इलाके में।
जी।
चीन सिर्फ ये चाहता है कि वो किसी तरह से टाइम स्पेंड कर ले, किसी तरीके से अपनी पोजीशन पर टिका रह सके। लेकिन अब जो यहाँ के मौसम में तब्दीली आनी शुरू हुई है, जो ठंडी यहाँ पर शुरू हुई है, जिस तरीके से टेम्परेचर गिरना शुरू हुआ है, बर्फबारी शुरू हुई है, मुझे नहीं लगता है कि चीन की सेना के लिए मुमकिन होगा बहुत ज़्यादा दिन तक इस तरह के माहौल में टिक पाना इस इलाके में।
अनुराग, क्या इसीलिए इसीलिए ये चाहता है चीन के जितने दिन बचे हैं अभी टेम्परेचर माइनस जाने में, उतने दिन में उकसावे की कार्रवाई कर अपनी बात को मनवा सके। अनुराग आपके पास आएँगे, लेकिन इस सब के बीच एक बड़ी खबर बता दें कि पूर्वी लद्दाख में ठंड से निपटने की तैयारी भी पूरी कर ली गई। जवानों के लिए खास तरह के बैरक तैयार किए गए हैं जहाँ उन्हें ठंड से बचने के हर इंतज़ाम किए गए हैं। बैरक के अंदर जवानों को गर्म रखने के लिए खास तरह के हीटर भी लगाए गए हैं और साथ ही बैरक को इस तरह से तैयार किया गया, इस तरह से बनाया गया है जिससे जवानों को ठंड कम से कम लगे।
साथ ही जवानों के लिए गर्म कपड़े और कंबल के भी किए गए हैं इंतजाम। ये एक और तैयारी हम आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि जब ठंड बढ़ेगी भारतीय जवान उसके लिए भी तैयार, खास तरह की ट्रेनिंग से गुजर चुके हैं, लेकिन इस सब के बीच जो व्यवस्था होनी चाहिए उस व्यवस्था को भी पूरा कर दिया गया है। खास तरीके के बैरक बनाए गए हैं, खास तरीके के इंतजाम किए गए हैं। इस बैरक में हीटर्स लगाए गए हैं और कोशिश यही की गई है कि कम से कम ठंड जवानों को लगे। ये देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख रहे हैं। हम हर तरीके से तैयार हैं, भारत पूरी तरीके से तैयार है, क्योंकि जिन ऊंचे इलाकों पर इस वक्त भारत का कब्जा है वहां आने वाले दिन चुनौतीपूर्ण तो होंगे, लेकिन भारतीय सेना उस चुनौती से निपटने के लिए पूरी तरीके से तैयार।
जैसे कि आप देख रहा है, हम कोर ऑफ इंजीनियर के जवान विंटर हैबिटेट बनाने के कार्य में जुड़ी हुई है। इस कार्य में हमने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए जल्दी से जल्दी जवानों के रहने के जगह, बाथरूम फैसिलिटीज और हीटिंग अरेंजमेंट का इंतजाम किया गया है। हमारे इस शेल्टर कस्टम मेड है, जो कि फास्ट इरेक्टेबल और कंटेनराइज्ड शेल्टर्स है, जिसको जल्दी से जल्दी इरेक्ट कर सकता है। हमारे इस शेल्टर्स प्री फैब्रिकेट प्री फैब्रिकेटेड होने के कारण इसको निर्माण में बिल्कुल कम मात्रा में सीमेंट और सैंड का इस्तेमाल हुआ है।
और ये देखिए एक्सक्लूसिव तस्वीर, लगातार हम वहां से आपको एक्सक्लूसिव तस्वीर दिखा रहे हैं जो सिर्फ और सिर्फ आप News18 India पर देख रहे हैं, क्योंकि सीमा पर जिस तरीके के हालात हैं उन्हें बहुत अच्छा तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हमारी तैयारी पूरी है, हम हर स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। और उसकी दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए पूर्वी लद्दाख की एक तस्वीर जहां पर टैंक रेजिमेंट पूरी तरीके से मुस्तैद है और ये कहा जाता है कि जो ये रेजिमेंट है, जो टैंक रेजिमेंट है, वो बेहद शक्तिशाली रेजिमेंट मानी जाती है और यही वजह कि LAC पर उसको तैनात किया गया है। तो वही दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं जवानों के लिए आने वाले दिन जिसके इंतजाम भी पहले से कर लिए गए हैं, खास तरह के बैरक बनाए गए, खास तरीके के हीटर लगाए गए हैं ताकि ठंड के वक्त जोश बरकरार रहे जवानों का, कम से कम उनको ठंड लगे। कंबल के भी इंतजाम किए गए हैं, गर्म कपड़ों के भी इंतजाम कर दिए गए हैं। तो ये LAC पर भारत की ताकत और भारत के इंतजाम। इस सब के बीच आपको बता दें कश्मीर घाटी के पहाड़ी इलाकों के साथ साथ लद्दाख के जो जिला इलाके में भी हल्की बर्फबारी हुई है, जिससे इलाके में ठंड बढ़ गई है। हालांकि अभी भी श्रीनगर लेह रोड पर आवाजाही जारी है और ये रोड खुली रहने से भारतीय सेना की कोई भी सप्लाई रुकेगी नहीं और सभी तरह की रसद पहुंचाने में भी आसानी होगी। भारत चीन विवाद के बीच सेना ने पहले ही जरूरी सामान ले पहुंचा दिया था, जिससे जवानों को कोई दिक्कत ना हो। हर साल बर्फबारी की वजह से श्रीनगर लेह रोड पर हर साल चार से पांच महीने तक ये रोड बंद रहती है और इस बात को ध्यान में रखते हुए सेना ने बर्फबारी से पहले ही हथियार, खाने पीने का सामान, गर्म कपड़े और जरूरी चीजें लद्दाख पहुंचा दी थी, ताकि गलवान में सेना के जवान मौसमी हालात और चीन की सेना से मुकाबला कर सकें।
तो अगर साल भर भी साल भर भी अगर वहाँ तक सामान, रसद सामग्री नहीं पहुँच पाती है तो उसके इंतज़ाम पहले ही कर लिए गए। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए बर्फबारी की शुरुआत हो गई है और इस सब के बीच इस रोड, हालाँकि ये जो रोड है यहाँ ये रुकेगा नहीं और सामान की जो तैयारी, सामान पहुँचाने का जो कदम है वो पहले ही उठाया जा सका है, यानी साल भर तक भी अगर रसद सामग्री नहीं पहुंचाई जाती है तो उसके भी इंतज़ाम पहले से ही कर लिए गए हैं। तो सीमा पर टकराव के बीच, दिखावे के लिए सबके बीच आपको बता दें, शांति की बात करने वाले चीन ने एक बार फिर से भारत को दी है गीदड़ भपकी। चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने क्या लिखा है वो आपको बता दें, लिखा है भारत का परिवहन और बुनियादी ढांचा सीमा पर लंबे समय तक लड़ाई के लिए तैयार नहीं है। भारत की फौजें दुनिया में सबसे ज्यादा अनुशासित मानी जाती है, लेकिन चीन का सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स भारत की ताकत से इतना बौखला गया है कि वो अपनी ही बात बता रहा है, लेकिन नाम ले रहा है भारत का। उसका दावा यह कि भारतीय सेनाएँ खासतौर पर जो चीन सीमा पर तैनात हैं वो अपनी सरकार की भी नहीं सुनती। ये अलग बात है कि केंद्र सरकार के आदेश पर ही अभी तक भारतीय फौज संयम बरत रही है और इस बीच रक्षा मंत्री ने चीन की हरकतों को देखते हुए उसे एक बार फिर चेतावनी दे दी है कि साथ ये कह दिया है कि अब भारत की सेना बराबरी की हैसियत से चीन के साथ बर्ताव करती है और अगर कोई हरकत की तो माकूल जवाब दिया जाएगा।
2020 में, मानी 2020 में जब भारत की सेना चीन के सैनिकों के साथ जब इंगेजमेंट करती है तो बराबर की हैसियत से करती है, दबकर नहीं करते हैं। लेकिन गलतफहमी कुछ लोगों के द्वारा पैदा की जा रही है, डट कर करते हैं इंगेजमेंट। और यदि भारत की तरफ कोई भी ताकत टेढ़ी निगाह रखेगी तो उसका माकूल जवाब देने की ताकत भारतीय सैनिकों में है।
तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा अगर कोई भी हरकत की तो माकूल जवाब दिया जाएगा। आप अनुराग, ये जो दावा, ये जो जो खोखला दावा चीन कर रहा है, ये क्या बौखलाहट में अपनी औकात तो नहीं बता रहा?
देखिए, बिल्कुल चीन की बौखलाहट है, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि चीन के लिए मुमकिन नहीं है उसके सैनिकों के लिए यहाँ पर सस्टेन कर पाना। अब जिस तरीके के टेम्परेचर और जिस तरीके का माहौल यहाँ पर होने जा रहा है, मैं आपको एक लाइव तस्वीरें जरा यहाँ की दिखा दूँ कि क्योंकि हम कल से लगातार ऑब्जर्व कर रहे हैं कि लेह के आसपास की जितनी भी पहाड़ियाँ हैं उन पर लगातार बर्फबारी शुरू हो गई है। और सिर्फ यही नहीं, यहाँ से लेकर जो LAC तक का पूरा इलाका है उसमें जो हमें सूचना मिल रही है, जो हमें लगातार जानकारी मिल रही है, वहां पर लगातार बर्फबारी कल से चल रही है और अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे में भी बर्फबारी की सूचना है मौसम विभाग के द्वारा। तो आप ये समझिए कि अब यहाँ मौसम बदलना शुरू हो गया, जिसकी हम बात कर रहे थे पिछले एक महीने से कि जब पूरा सर्द मौसम होगा तो क्या करेगा China, क्योंकि मेनलैंड China से आते हैं उसके जवान, यहाँ पर उसको लोकल सपोर्ट हासिल नहीं है।
जी।
तिब्बत और साथ लगते हुए इलाकों में तो उसका पुरजोर विरोध होता है। यहाँ के लोग जो China की आर्मी है, पीएलए है, उसमें नहीं है जिसकी जिनकी तैनाती की गई है LAC पर। तो इस लिहाज से अगर देखें तो China प्रिपरेशन में बहुत पीछे है। हमने 12 से 14 महीने का रसद, राशन सब कुछ ले और आसपास के तमाम जो आर्मी के ठिकाने वहां पर जमा किया हुआ है। तो इस लिहाज से हम कन्फ्रंटेशन के लिए तैयार हैं और शायद ये पहली बार होगा, शायद ये पहली बार होगा जब इतनी बड़ी तादाद में हमारे जवान LAC पर तैनात रहेंगे सर्दियों में।
जी।
शायद ये भी पहली बार होगा कि फायरिंग के ऑर्डर्स हैं भारतीय सेना को कि अगर दुश्मन की तरफ से कोई भी हरकत होती है तो LAC पर फायरिंग के आदेश हैं, जो कि पहले कभी नहीं हुआ। आज से पहले, आज से पहले कि आप चार पांच दशक में देखिए तो इस तरह की तैनाती कभी सीमा पर हुई नहीं।
हम्म।
तो भारत की तैयारी जो है वो मुकम्मल है, पूरी मुस्तैदी से भारतीय जवान तैनात हैं।
जी
देखना चीन को है कि वो कब घुटने टेकता है।
बिल्कुल, देखना यह है कि चीन कब घुटने टेकता है। इस सब के बीच बता दें कि चीन की बहुत गलतफहमी थी कि इस बार भी सीमा विवाद का जवाब भारत शांति के साथ और बातचीत से देगा, लेकिन भारतीय सेना ने मातृभूमि की रक्षा में ऐसा जोरदार कदम उठाया कि चीन चारों खाने चित हो गया। अब चीन पांच ऐसे अस्त्र शस्त्रों की आंच में झुलसने लगा है जिसका उसके पास कोई जवाब नहीं है। LAC पर उड़ान भरते इन विध्वंसकों से चीन की सरकार बेचैन है और इनसे बचने का रास्ता खोजने में जुटी है।
LAC पर गरजा राफाल, सुखोई और मिराज ने भरी उड़ान, कांप उठे चीन और पाकिस्तान। रफाल के डर से साथ आए शी और इमरान। LAC पर लाल सेना में भागम भाग। LAC पर चीन से विवाद को सुलझाने के लिए भारत ने हर मुमकिन कोशिश की। चीन की सेना के अफसरों के साथ कई राउंड बातचीत हुई, लेकिन चीन अपनी आदत से बाज नहीं आया। बैठक में वो जिस मामले पर राजी भी हो जाता है, जमीन पर उस समझौते को लागू नहीं करता है। चीन की इस चाल को देखते हुए और उसके इतिहास को समझते हुए भारत ने उसे कोई ढील न देने की रणनीति पर काम किया और LAC के आसपास में रफाल ने उड़ान भर दी। भारत ने रफाल के साथ ही LAC पर अपने कई और लड़ाकू विमानों का बेड़ा भी भेज दिया, जिन्होंने सिर्फ लेह और आसपास के इलाकों में उड़ान भरी और चीन को यह संदेश दे दिया कि वो ये समझने की भूल ना करे कि भारत की सेना की मुस्तैदी में कोई कमी आई है। भारत ने लेह में अपने जिन जिन लड़ाकू विमानों और वायुवीरों को उतारा है, उनमें से किसी का जवाब चीन के पास नहीं है।
क्योंकि LAC पर अब भारतीय सेना की शान और जंग का सबसे बड़ा योद्धा यानी राफाल लगातार उड़ान भर रहा है। इसके साथ ही सुखोई भी लेह के आसमान में पहरेदारी में लगा हुआ है। लड़ाकू विमान मिराज भी लेह के आसमान में चक्कर काट रहा है। इन लड़ाकू विमानों के अलावा अपाचे हेलीकॉप्टर भी सरहद पर पहुँच चुका है और सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर सरहद पर तैनात जवानों को जरूरत का सामान लगातार मुहैया करा रहा है। भारतीय वायुसेना में आधिकारिक तौर पर शामिल होने के बाद राफाल 20 सितंबर को पहली बार LAC का जायजा लेने लद्दाख पहुँचा। इसके बाद से ही राफाल लगातार लेह के आसमानों में उड़ान भर रहा है। लद्दाख में राफाल की उड़ान ने चीन में खलबली मचा दी है। राफाल ने जैसे ही लद्दाख के आसमान में अपनी जाबाजी दिखाई, चीन की लाल सेना में भगदड़ जैसे हालात हो गए। जबकि सच्चाई यह है कि राफाल रूटीन उड़ान के तहत ही लद्दाख के चक्कर लगा रहा है। राफाल के साथ साथ सुखोई और मिराज भी सीमा पर चक्कर काट रहे हैं ताकि दुश्मन को यह एहसास रहे कि भारतीय सेना पूरी तरह से तैयार है।
भारतीय सेना के लड़ाकू विमानों के लगातार LAC पर उड़ान भरने से चीनी सैनिक सहम उठे हैं। यही वजह है कि चीन तिब्बत में जहाँ एक तरफ गोला बारूद बरसा रहा है, वहीं LAC के साथ साथ एलओसी पर भी भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है। इसके लिए वो पाकिस्तान के साथ मिलकर साजिश रच रहा है। न सिर्फ पाकिस्तान को चीन की तरफ से गोला बारूद मुहैया कराया जा रहा है, बल्कि भारत की सीमा से लगे पाकिस्तान के तमाम सैन्य ठिकानों के आधुनिकीकरण में भी चीन पाकिस्तान की मदद कर रहा है।
भारत के खिलाफ टू फ्रंट वॉर कभी भी छिड़ सकता है, इसका अंदाजा हिंदुस्तान को दशकों से है, इसलिए सेना हमेशा तैयार रहती है। ये जानते हुए भी चीन भारत को कई मोर्चों पर उलझाने की रणनीति पर काम कर रहा है। वो पाकिस्तान के साथ एलओसी पर भारत के खिलाफ चक्रव्यूह रचने के साथ-साथ कई और मुश्किलें पैदा करने के मंसूबे बना रहा है। लेह में राफाल और भारत के दूसरे लड़ाकू विमानों की उड़ान शुरू होने के बाद चीन ने अपनी इन कोशिशों को और तेज कर दिया है।
चीन इस चीज़ से घबरा के एलओसी को भी, पाकिस्तान तो उसका कठपुतली है, उसको उसके इशारे पे नाचता है, जैसा जैसा चीन कहता है वैसे वैसे पाकिस्तान करता है। तो चीन के इशारे पे पाकिस्तान भी एलओसी को थोड़ा एक्टिव और हॉट करने की कोशिश कर रहा है।
LAC पर चीन अब तक भारतीय थल सेना से ही मुकाबला कर रहा था, जहाँ वो लगातार पिट भी रहा था, लेकिन वायुसेना के मजबूती से LAC पर पहुँचने के बाद चीन के होश उड़ गए, क्योंकि चीन को पता है कि वो लद्दाख के इलाके में भारतीय वायुसेना का किसी तरह से मुकाबला नहीं कर सकता। इसकी सबसे बड़ी वजह है भौगोलिक स्थिति।
दरअसल लद्दाख के इलाके में चीन भारत में आसमानी जंग नहीं कर सकता है, क्योंकि लद्दाख के इलाके में चीन के सैन्य अड्डे भारत से काफी नीचे हैं। ऊंचाई के कारण चीन के विमान भारतीय ठिकानों तक पहुँच नहीं सकते हैं, जबकि ऊंचाई का फायदा उठाकर भारत चीन के ठिकानों को आसानी से निशाना बना सकता है। इसी भौगोलिक स्थिति की वजह से चीन के लड़ाकू विमान फुल लोड के साथ नहीं उड़ान भर सकते। इसके अलावा पेंगोंग के उत्तर और दक्षिण में अहम चोटियों पर अब भारत का कब्जा है। इससे भारतीय सेना चीन की हर हरकत पर नजर रख सकती है। इससे भी चीन की मुश्किल काफी बढ़ गई है। भारत ने लड़ाकू विमान के साथ साथ LAC पर अपाचे हेलीकॉप्टर और सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर को भी उतार दिया है। सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर का इस दुर्गम इलाके में पहुँचना यह साबित कर देता है कि भारत अब LAC पर सर्दी के दिनों में भी मुकाबले के लिए तैयार है और अगर युद्ध लंबे समय तक खिंचता है तो भी भारत को कोई फिक्र नहीं है। चीन के रणनीतिकार भारत की इस ताकत की वजह से ही परेशान हैं और लड़ाकू विमान के साथ साथ उन्हें अपाचे हेलीकॉप्टर और सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर का LAC पर पहुँचना सबसे ज्यादा अखर रहा है।
कि घबराहट की जो है जो मात्रा है वो और भी इसलिए बढ़ गई है कि जब से ये रफाल ऑपरेशनल हुआ है, रफाल ने भी लद्दाख में एयर सॉर्टीज़ किए हैं और लद्दाख हाई एल्टीट्यूड में रफाल बहुत ही कारगर और सक्षम है।
रफाल से घबराए चीन ने सिर्फ युद्धाभ्यास की अपनी रणनीति में बदलाव नहीं किया, बल्कि उसने सीमा पर अपनी सैन्य तैयारी में भी बहुत से बदलाव शुरू कर दिए हैं। अब चीन का ज्यादा जोर अपनी हवाई ताकत को बढ़ाने में है, इसलिए चीन तिब्बत में लगातार लड़ाकू विमान की नई-नई खेप भेज रहा है।
और इस बीच आपको बता दें, चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने LAC पर भारतीय जवानों को तादाद, भारतीय जवानों की बढ़ने पर एक बार फिर से भारत को दिए गीदड़ भभकी। चीन ने भारत को गीदड़ भभकी देते हुए कहा कि सीमा पर भारत अपनी फौज की तादाद दोगुनी कर रहा है, जो उकसावे की कार्रवाई है। चीन ने भारत को गीदड़ भभकी देते हुए कहा कि भारतीय जवानों को टकराव की हालत में गोलीबारी की इजाजत देना महँगा पड़ सकता है। चीन ने इस बात की भी धमकी दी कि भारत LAC पर अपने जवानों की तादाद बढ़ा रहा है, जिससे दोनों देशों के बीच तनाव कम करने पर हो रही बातचीत खतरे में पड़ सकती है। चीन ने गीदड़ भभकी दी कि अगर भारत सीमा पर ऐसे ही तनाव बढ़ाएगा तो खतरनाक परिणाम पैदा हो सकते हैं। तो बार-बार जुबान से ही लगता है कि चीन जंग लेना, जंग लड़ लेना चाहता है। अनुराग हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अनुराग, सवाल ये खड़ा होता है क्योंकि ये गीदड़ भभकी तो लगातार चीन की तरफ से दी जा रही है, क्या जुबान से ही जंग लड़ लेना चाहता है चीन?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि ये गीदड़ भभकी है, मुझे लगता है कि ये डर है चीन का, जिसको वो बार बार अलग अलग प्रोपेगेंडा के तरीके से ये जाहिर करने की कोशिश कर रहा है, भारत पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है। जहां तक सैनिकों को बढ़ाने की बात है, अगर चीन को उस पर आपत्ति है तो भारत तो पहले ही कह चुका है कि डिसएंगेजमेंट का की मांग भारत की तरफ से पहले उठाई गई और हर एक मीटिंग में उठाई गई। छह कोर कमांडर लेवल की मीटिंग हुई है जिनमें हर एक में भारत का कहना यही है कि LAC क्रॉस China ने पहले की है, China वापसी की शुरुआत करे और भारत उसको फॉलो करेगा। और कोई कारण नहीं है चीन के पास कि वो भारत के ऊपर विश्वास ना करे, क्योंकि भारत ने आज तक सारे एग्रीमेंट्स को, सारे समझौतों का पालन किया है, जो जो भी आज तक हुए हमारे बीच में।
जी बिल्कुल, और पहल चीन की तरफ से नहीं हो रही। अनुराग लौटेंगे आपके पास। इस बीच एक बहुत बड़ी खबर मिल रही है, चीन से जुड़ी बड़ी खबर है कि खुफिया सूत्र ये बता रहे हैं कि चीन पूरी दुनिया से डेटा चुरा रहा है। चीन ये डेटा एक माइक्रोचिप के जरिए चुरा रहा है। इस माइक्रोचिप को चीन की सेना यानी कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने बनाया है, जिसके जरिए साइबर हमले की तैयारी है। यह भी जानकारी हासिल हुई है कि इस माइक्रोचिप को चीन की फैक्ट्री में किया जाता है तैयार और फिर इसे एक मदरबोर्ड में डाला जाता है। इन मदरबोर्ड को अमेरिका की एक बड़ी आईटी कंपनी को बेचा जाता है, जिसमें चीन की ये माइक्रोचिप लगी होती है। अमेरिका की सर्वर मदरबोर्ड बेचने वाली इस कंपनी का नाम सुपर माइक्रो है, जो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक मानी जाती है। सुपर माइक्रो दुनिया के अलग अलग देशों में अपने सर्वर मदरबोर्ड बेचती है और इसमें लगी चिप के जरिए चीन डेटा चुराने की साजिश में जुटा है।